इस वीडियो में हम देखने वाले हैं बाइनरी binary coded decimal के बारे में। Binary coded decimal के बारे में कि binary coded decimal क्या होता है और कोई अगर नंबर दिया हुआ है decimal में तो उसको हम बाइनरी में convert कैसे करेंगे। Binary coded decimal एक क्लास या हम सिस्टम बोल सकते हैं बाइनरी इनकोडिंग का, जो इस decimal डिजिट को एक फिक्स्ड बिट्स में convert करता है, बाइनरी के बिट्स में convert करता है, और जो कि यूजुअली फोर और एट बिट का होता है। समटाइम्स ज़्यादा हो जाता है क्योंकि कहीं एरर या फिर ओवरफ्लो होता है तो ज़्यादा हो जाता है। तो एरर ओवरफ्लो इस वीडियो में नहीं देखेंगे, नेक्स्ट सेक्शन में देखेंगे उसके बारे में। अभी सिर्फ देखते हैं कि सिंपल अगर कोई decimal number दिया हुआ है तो उसको हम बाइनरी कोड decimal में कैसे convert करेंगे। तो सबसे पहले कोई नंबर दिया हुआ है तो इसके लिए आपको सबसे पहले बाइनरी कन्वर्जन आना चाहिए। decimal number दिया हुआ है तो उसका फिर बाइनरी आना चाहिए। decimal है बारह, इसका हम कन्वर्जन करेंगे सिंपल से। अगर सिंपल से अगर बाइनरी कन्वर्जन हम करते हैं तो क्या करेंगे, बारह का वन टू जीरो जीरो कर दिया, आठ चार बारह, ये होगा सिंपल बाइनरी कन्वर्जन। लेकिन binary coded decimal में ऐसा नहीं होता। Binary coded decimal में क्या होता है कि decimal का इस डिजिट का अपना बिट्स होता है, तो यानी कि वन टू है तो पहले टू का हम लिख लेंगे। टू का क्या होगा, टू का फोर बिट्स में, फिर वन का लिखेंगे। ये क्या हो गया टोटल, ये हो गया BCD। इसको हम शॉर्ट में binary coded decimal बोलते हैं। ये सिंपल था, कौन सा कन्वर्जन था, ये सिंपल था बाइनरी कन्वर्जन था। ये हो गया BCD मेरा नॉर्मल decimal का था। अगर पॉइंट में दे दे, मान लीजिए हमको पॉइंट में मिल जाए कोई भी नंबर 49.25 दे दे, तो इसको कैसे करेंगे, सेम टू सेम करेंगे। टू फाइव राइट साइड है, टू फाइव का करेंगे तो पहले फाइव है तो पहले फाइव का कर लेंगे। फोर वन फाइव होता है तो जीरो वन वन जीरो, फाइव का हो गया। अब फिर टू का कर लेंगे, टू का क्या होगा, जीरो टू हो गया, जीरो जीरो कर देंगे। ये तो हो गया सिर्फ कौन किसका, ट्वेंटी फाइव का हो गया। अब फोर्टी नाइन का हम कर लेते हैं नीचे में। फोर्टी नाइन का तो पहले नाइन का करेंगे तो नाइन का क्या हो जाएगा, वन जीरो जीरो वन, आठ एक नौ। और फोर का भी कर लेंगे तो जीरो, ये फोर का हो गया। तो ये अलग अलग था पॉइंट के साथ, पहले फोर्टी नाइन का, पहले फोर्टी नाइन का हम नीचे लिख देंगे और पॉइंट था तो हम पॉइंट फिर ट्वेंटी फाइव का हम लिख देंगे।
तो ये आपका हो गया BCD, binary coded decimal. बहुत आसान था। अब नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे कोई और टॉपिक। Thank you.